हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारी इस वीडियो में। आज हम वस्तु चित्रण से संबंधित दूसरी वीडियो बना रहे हैं। पहली वीडियो के अंदर हम वस्तु चित्रण की परिभाषा, वस्तु चित्रण के अंदर किन किन चीज़ों का चित्र बनाया जाता है और वस्तु चित्रण से क्या क्या लाभ होते हैं और उसके अंदर अनुपात, यथार्थता और निरीक्षण शक्ति का अर्थ समझ चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप ज़रूर देखना। आज हम करेंगे कि वस्तु चित्रण कितने प्रकार से किया जाता है और वस्तु चित्रण करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो सबसे पहली बात आती है कि मान लीजिए कि आपकी कक्षा के अंदर आपका अध्यापक आपको कप का चित्र बनाने के लिए कहता है कि एक कप का चित्र बनाइए। तो इस सिचुएशन में तीन परिस्थितियाँ बनेंगी। सबसे पहले हो सकता है कि आपका अध्यापक कप को आपके सामने रख दे। अगर वो कप को आपके सामने रख देता है तो आप कप का चित्र कप को देखकर ही बनाओगे, यानी कि ये वस्तु चित्रण की पहली विधि है, जिसको कहते हैं चित्र को, वस्तु को सामने रखकर चित्र बनाना। अब दूसरी सिचुएशन ऐसी आएगी कि मान लो अध्यापक के पास कप नहीं है और आपको कप का चित्र बनाने के लिए कहता है अध्यापक तो वो बोर्ड पे कप का चित्र बना देता है और आप उस चित्र को देखकर चित्र बनाते हो। तो जब आप चित्र को देखकर चित्र बनाते हो तो ये दूसरी सिचुएशन होगी जिसका नाम है वस्तु का चित्र देखकर। अब तीसरी सिचुएशन ये हो सकती है कि ना तो अध्यापक के पास कप है, ना उन्होंने बोर्ड पर चित्र बनाया, और ऐसी सिचुएशन एग्ज़ाम में होती है जब कोई क्वेश्चन आ जाता है कि कप का चित्र बनाइए, तब आप बगैर कहीं से देखे चित्र बनाते हो। तो उस चित्र को जो आप बगैर कहीं से देखे बनाते हो, अपनी यादों के द्वारा बनाते हो, उस चित्र को कहा जाता है कि वस्तु को स्मृति द्वारा चित्रण करना। स्मृति का मतलब होता है यादें, यानी कि जो चीजें आप देखते हो उनकी यादें आपके दिमाग के अंदर फीड हो जाती है और उन्हीं यादों के द्वारा जब आप कोई चित्र बनाते हो तो उसको बोलते हैं स्मृति चित्र। तो इसका मतलब ये हुआ कि वस्तु चित्रण तीन प्रकार से किया जाता है। ये प्रश्न आ जाता है, बहुत बार आ चुका है कि वस्तु चित्रण कितने प्रकार से किया जाता है, तीन प्रकार से। वो कौन कौन सा है? एक तो वस्तु को सामने रखकर प्रत्यक्ष रूप से, दूसरा है वस्तु का चित्र देखकर, अगर आप चित्र को देखकर चित्र बनाते हो तो दूसरी विधि है, और तीसरा है बगैर कुछ देखे अपनी स्मृति से, यानी कि अपनी यादों से चित्र बनाते हो तो वो स्मृति द्वारा हो गया। अब वस्तु चित्रण करते समय आप किन बातों का ध्यान रखेंगे, इसमें भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें आ जाती हैं जिनको आप ध्यान में रखेंगे। सबसे पहला आता है कि वस्तु चित्रण करने के लिए जब आपको बैठना पड़ता है तो कितनी दूर बैठोगे, तो उसका उत्तर है दो से तीन मीटर की दूरी पर आप बैठोगे। दो मीटर से कम नहीं, तीन मीटर से ज्यादा नहीं, इन्हीं के बीच में आप कहीं बैठोगे। उसके बाद जब आप बैठ चुके होते हो तो चित्र बनाने से पहले वस्तु को ध्यान से देखना होता है। उसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई सभी के अनुपातिक अध्ययन आपको करना होता है। उसके बाद ही आप चित्र बनाना शुरू करोगे। और ये अध्ययन करने के लिए आपको वस्तु को मापना होता है। तो तीसरा पॉइंट आपका यही है कि रेखाखंडों को मापते समय, यानी कि वस्तु के जो किनारे हैं उनको मापते समय, पेंसिल की स्थिति या तो पृथ्वी के समानांतर होगी या फिर लंबवत होगी। यानी कि अगर आप ऐसे पेंसिल पकड़ते हो तो या तो पेंसिल को ऐसे रखोगे पृथ्वी के समानांतर, या ऐसे पकड़ोगे लंबवत। ऐसे और ऐसे पकड़कर ही आप वस्तु की रेखाखंडों को मापोगे। इसके अलावा एक पॉइंट है जिसमें कहता है कि वस्तु चित्रण में ज्यामितीय उपकरणों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। ये पॉइंट बहुत बार पूछा गया है कि वस्तु चित्रण में ज्यामितीय उपकरणों का प्रयोग करना चाहिए या नहीं, तो इसका आंसर है नहीं करना चाहिए। ज्यामितीय उपकरणों से यहाँ मतलब होता है कि प्रकार, फुटा, डी, सेट स्क्वायर, इनका प्रयोग हमें नहीं करना चाहिए। फिर है वस्तु के आकार, अनुपात, संतुलन, प्रकाश, छाया का ध्यान रखना चाहिए। ये बिल्कुल उसी तरह से है जैसे हम कहते हैं कि वस्तु का बारीकी से निरीक्षण करना चाहिए। तो वस्तु का अनुपात देखो, अनुपात का लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई से है। आकार देखो, किस आकार में अंडाकार है, आयताकार है, वर्गाकार है। संतुलन, झुकाव देखो और प्रकाश और छाया का प्रभाव देखो। प्रकाश और छाया के अच्छे से समझाने के लिए मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर सेब का चित्र बनाया था। आप उस वीडियो को देख सकते हो प्रकाश और छाया को अच्छे से समझने के लिए। इसके अलावा एक पॉइंट और है दृष्टिक्रम का सिद्धांत, इसका भी ध्यान रखना चाहिए। दृष्टिक्रम के सिद्धांत पर भी हमारी एक वीडियो है, आप उसको भी देख सकते हो इसको अच्छे से समझने के लिए। तो इसमें भी बहुत सारे प्रश्न बनते हैं कि वस्तु चित्रण करने के लिए वस्तु से कितनी दूर बैठना चाहिए, पेंसिल को कैसे पकड़ना चाहिए, क्या ज्यामितीय उपकरण का प्रयोग करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, दृष्टिक्रम का सिद्धांत का पालन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो इन सभी प्रश्नों को भी आप देख सकते हो। मेरे पास दस प्रश्न बनाए हुए हैं इस वीडियो, इस चैप्टर से संबंधित, और उसकी PDF File मैं डाल दूंगा इसके साथ ही, आप डाउनलोड कर सकते हो लिंक से। इसके अलावा छोटी-छोटी बातें कुछ और हैं जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, वो भी आपको ध्यान में रखनी चाहिए कि आप किन बातों को ध्यान रखेंगे वस्तु चित्रण करते वक्त। जैसे पेंसिल का प्रयोग हल्के हाथ से करना चाहिए, रबड़ का कम से कम प्रयोग करना चाहिए, आपके हाथ साफ होने चाहिए। ये सभी बातें हैं जिनको आप ध्यान रखोगे वस्तु चित्रण करते वक्त। तो आज के लिए इतना ही, आगे फिर मिलेंगे, धन्यवाद।